स्वतंत्रता सेनानी डॉक्टर हेडगेवार 1 अप्रैल अठारह को नागपुर में जन्मे स्वतंत्रता संग्राम के अग्रणी योद्धा डॉक्टर keshav baliram hedgewar जन्मजात स्वतंत्रता सेनानी थे। बाल्यकाल से लेकर जीवन के अंतिम श्वास तक देश की स्वतंत्रता के लिए संघर्षरत रहे डॉक्टर हेडगेवार ने नहीं चाहिए पद, यश, गरिमा के सिद्धांत पर अटल रहते हुए न तो अपनी आत्मकथा लिखी और न ही समाचार पत्रों की सुर्खियां बटोरी। इस अज्ञात स्वतंत्रता सेनानी का समस्त जीवन ही मातृभूमि की स्वतंत्रता के लिए समर्पित था। स्वतंत्रता समर के महानायक महात्मा गांधी के नेतृत्व में आयोजित असहयोग आंदोलन एवं दांडी यात्रा आंदोलन में सक्रिय भूमिका निभाने वाले डॉक्टर हेडगेवार ने दो बार एक एक वर्ष के लिए कठोर कारावास की यातनाएं भोगी। वे एक आदर्श सत्याग्रही थे। अपने और अपने संगठन के नाम से ऊपर उठकर संघ के हजारों स्वयंसेवकों ने प्रत्येक सत्याग्रह में अग्रणी भूमिका निभाई। अनुशीलन समिति, हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक सेना, बब्बर खालसा, गदर पार्टी, आज़ाद हिंद फौज, अभिनव भारत, हिंदू महासभा, आर्य समाज, हजारों क्रांतिकारियों, संत महात्माओं, राष्ट्रवादी लेखकों, कवियों, साहित्यकारों इत्यादि एवं Rashtreey Swayansevak Sangh की मुख्य भूमिका को नकार कर स्वतंत्रता संग्राम को एक ही नेता एवं दल के खाते में डाल देना घोर अन्याय तथा अनैतिक है। राष्ट्र के प्रति डॉक्टर हेडगेवार का विचार बिल्कुल स्पष्ट था। डॉक्टर साहब ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने व्यक्ति की क्षमताओं को विकसित करने के लिए नए-नए तौर तरीकों को अपनाया, परंतु प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की असफल क्रांति और तत्कालीन परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए उन्होंने वर्ष 1925 सितंबर माह की विजयदशमी के दिन एक हिंदू युवक क्लब की नींव डाली, जो कालांतर में Rashtreey Swayansevak Sangh के नाम से विख्यात हुआ। डॉक्टर हेडगेवार का मानना था कि भारत के वह सभी लोग हिंदू हैं जो इस देश को अपनी पुण्यभूमि पितृभूमि मानते हैं। उनका मानना यह भी था कि संघ तो केवल हिंदुस्तान इस ध्येय वाक्य को ही स्वीकार करता है। डॉक्टर हेडगेवार कहते थे कि केवल भूमि के किसी टुकड़े को राष्ट्र नहीं कहते, बल्कि पुरातन काल से रहते चले आए उन लोगों की संस्कृति जो सभ्यता, परंपरा एवं आचार विचार को अंगीकार करने से बनता है। इस देश को हमारे ही कारण हिंदुस्तान नाम दिया गया है। वंदे मातरम उद्घोष से उनका अभिन्न नाता था। वे परम वैभवम नेतुमेतत् स्वराष्ट्रम को साकार होते देखना चाहते थे।
समस्त हिंदू समाज को उज्जवल भविष्य के रास्ते पर चलाकर 21 जून 1940 को इस संसार से विदा हो गए डॉक्टर keshav baliram hedgewar.